हेलो फ्रेंड्स, मैं स्मृति आपका अपने YouTube channel techno art made easy में स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज का मेरा टॉपिक है पंचमढ़ी के शैल चित्र। पंचमढ़ी के शैल चित्र और होशंगाबाद के शैल चित्र, ये दोनों जगह हमारी मध्य प्रदेश के अंतर्गत आती हैं। फ्रेंड्स, इससे पहले मैंने प्रागैतिहासिक काल पे और उत्तर प्रदेश के शैल चित्रों पे भी डिटेल वीडियोस बनाए हैं। अगर आपने मेरे वो वीडियोस नहीं दिए देखे हैं तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहां से जाके उन वीडियोस को देख सकते हैं। क्योंकि मध्य प्रदेश बहुत बड़ा क्षेत्र था और इसमें बहुत ज़्यादा शैल चित्र, बहुत ज़्यादा गुफाएं मिली थी, इसलिए मैंने इसको दो पार्ट में डिवाइड करके आपको बताया है। पहले पार्ट में हमने पढ़ा था आदमगढ़ के बारे में और सिंघनपुर के बारे में। आज हम पढ़ेंगे पंचमढ़ी क्षेत्र के बारे में और भीमबेटका के बारे में। तो पंचमढ़ी क्षेत्र के अंतर्गत हमारी कौन-कौन सी गुफाएं आती हैं? इमली खो, नींबू भोज, बाजार केव, माड़ादेव, बनियाबेरी, मोंटे रोजा, जम्मू दीप, छोटा महादेव, बड़ा महादेव, बोरी, सोनभद्र और झालई। पंचमढ़ी क्षेत्र के चित्रों की खोज सर्वप्रथम डी एच गार्डन नामक विद्वान ने 1936 ईस्वी में की थी। यह स्थान मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है, वहां से लगभग 70 किलोमीटर दूरी पर स्थित है। इस क्षेत्र के सर्वप्रथम शोधक थे श्री जी आर हंटर। यहाँ दो चीज़ें हैं, एक तो ये है कि 1932 में सबसे पहले जी आर हंटर ने यहाँ के चित्रों का पता लगाया था, और एक ये है कि 1936 यानी 1936 में जो डी एच गार्डन थे उन्होंने भी यहाँ के चित्रों का पता लगाया था। तो दो, दो लोगों का नाम आता है। अगर जी आर हंटर ऑप्शन आता है तो भी आप लगा सकते हो, अगर डी एच गार्डन भी आता है तो भी आप पंचमढ़ी के चित्रों की खोज का श्रेय उनको जाता है। तो इन दोनों ने ही वहाँ के शैल चित्रों की खोज की थी। तथा ये जो स्थान है ये महादेव पर्वत श्रेणी में स्थित है, मतलब जो पंचमढ़ी क्षेत्र है ये एक महादेव पर्वत है, उस श्रेणी पर स्थित है। और इसके बारे में एक बात और कही जाती है कि जो पौराणिक कथाएं हैं महाभारत के अनुसार इसका नाम पंचमढ़ी रखा है क्योंकि यहाँ पे पांच पांडव जो थे उन्होंने अपना जो अज्ञातवास का समय था, वनवासकालीन समय था, यहाँ पे अपना निवास गृह बनाया था, इसलिए इसको पंचमढ़ी भी कहते हैं। एक और बात है पंचमढ़ी के बारे में कि जो यहाँ जो पहाड़ी है, यहाँ पे जो गुफाएं बनी हैं वो मानव निर्मित गुफाएं हैं, मतलब वो ऐसा कोई एक प्राकृतिक शैल नहीं है, उसको काट के मतलब पत्थरों को काट के और उसको आकार दिया गया है, तो वो शैल मतलब वो शैल बनाई गई है। और यहाँ पे आसपास पंचमढ़ी में आसपास जो भी घाटियाँ हैं, जो भी खाइयाँ हैं, उसको वहाँ पे बहुत सारी मतलब जो शिलाश्रय है जहाँ पे आदि मानव निवास करता था, तो उन सब जगह पे बहुत सारे मतलब गुफा चित्र हमें प्राप्त हुए हैं।
तो जो महादेव पर्वत है इसके चारों ओर जो स्थित है डोरको द्वीप, महादेव बाजार, सोनभद्र, जम्बू द्वीप और नींबू भोज, बनिया बेरी, मारो देव, तामिया और झालई, इन सारे स्थानों में हमें वो जो प्राकृ-, प्राकृतिक गुफाओं में यहाँ की जो शैल गुफाएं हैं वहाँ पे आदि मानव के कालीन जो चित्रकारी थी, जो गुफा चित्र हमें वहाँ प्राप्त हुए हैं। यहाँ के जो मुख्य विषय थे उसमें तो आखेट और जो मानव के दैनिक क्रियाकलाप थे और जो उसके मतलब जो दैनिक दिनचर्या से संबंधित चित्र थे वो बहुत अधिक संख्या में देखने को मिले हैं। यहाँ पे पशुओं को चराते हुए, शहद इकट्ठा करते हुए, इन सब चित्रों का अंकन हुआ है। यहाँ पे मुख्य रूप से नर्तन वादन का भी चित्र हमें देखने को मिलता है, क्योंकि पंचमढ़ी ऐसा क्षेत्र था जहाँ पे उत्तर पाषाण काल के मानव ने सबसे ज़्यादा चित्रकारी की थी और यहाँ पे जो अधिकांश चित्र बने हैं वो सफ़ेद रंग से बने हैं। कहीं कहीं पे लाल रंग से उसकी सीमा रेखा बनी है, पर अधिकांशतः चित्र हमें सफ़ेद रंग से देखने को मिलते हैं। ये पंचमढ़ी क्षेत्र की गुफाएं हैं जो देखिए वो मानव निर्मित हैं। और माड़ादेव गुफा की छत में शेर के आखेट का दृश्य बहुत ज़्यादा फेमस है। इसमें एक शेर बना है बीचों बीच और उसके आसपास उसका आखेट मतलब उसका शिकार कर रहे हैं सभी शिकारी। चित्र समय के उस, उससे थोड़ा धुंधला हो गया है। नेक्स्ट है, ये भी आखेट का चित्र है, हिरण का आखेट करते हुए मानव है। ये सशस्त्र युद्ध दृश्य है मानव का। फिर गाय को चराते हुए भी हमें पंचमढ़ी से प्राप्त हुआ है चित्र। फिर ये देखिए कुछ मतलब डिज़ाइन वगैरह, और ये इधर बकरी का भी, बकर, बकरी का फेमस चित्र हमें पंचमढ़ी से ही प्राप्त हुआ है। पंचमढ़ी में जो बाजार केव नामक स्थान था, मतलब बाजार केव थी, वहाँ से हमें ये चित्र प्राप्त हुआ है। नर्तन वादन का सबसे ज़्यादा चित्र हमें पंचमढ़ी से ही मिला है, पंचमढ़ी की गुफाओं में ही मिला है। बनिया बेरी, बनिया बेरी नामक जो गुफा थी वहाँ से हमें सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध एक गर्भवती गाय का चित्र प्राप्त हुआ है। ये थोड़ा इम्पोर्टेंट है, इसको ध्यान से देखिएगा आप। इसके बाद बात करेंगे हम भीमबेटका की। भीमबेटका क्षेत्र हमारा आता है शिवपुरी नामक क्षेत्र में। मध्य प्रदेश में जो शिवपुरी नामक क्षेत्र है उसके अंतर्गत हमारा आता है भीमबेटका क्षेत्र। इसमें अन्य गुफाएं भी हैं, अन्य जगह शिलाशय भी हैं, जिसमें रायसेन, नरसिंहगढ़, विदिशा, जावर, बैतूल, रीवा, सतना, छतरपुर, पहाड़गढ़, ग्वालियर, भानपुरा और भीमबेटका। तो इसमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हमारा भीमबेटका, जिसको हम यहाँ आज पढ़ेंगे। भीमबेटका भोपाल से लगभग 40 किलोमीटर दक्षिण में भीमबेटका नामक एक पहाड़ी है, वहाँ पे लगभग 600 गुफाएं प्राप्त हुई हैं। मतलब 600 गुफाओं में, मतलब जो 600 गुफाओं का समूह वहाँ हमें मिला है, पर आज वर्तमान में वहाँ लगभग दो गुफाओं में चित्र में प्राप्त मिले हैं। और ये सारी जो मतलब सामग्री है, प्राप्त सामग्री है, वो तीस हज़ार ईसा पूर्व से दस हज़ार ईसा पूर्व की मानी गई है। यहाँ के चित्रों की खोज सबसे पहले श्री विष्णु श्रीधर वाकणकर जी ने करी थी, जो विक्रम विश्वविद्यालय उज्जैन के थे, और इन्होंने इन चित्रों की खोज 1958 में की थी। यहाँ पे एक मुख्य बात और है कि यहाँ जो चित्रकारी है वो बहुत लंबे पीरियड में और कई स्तर में की गई है। मतलब एक चित्रकार, चित्र के ऊपर, एक चित्र स्तर के ऊपर दूसरे, दूसरी स्तर पे चित्रकारी की गई है। जैसे मतलब पूर्व पाषाण काल में मानव ने चित्र बनाया होगा तो उसके पश्चात मध्य पाषाण काल में भी मानव ने चित्र बनाया उसी के ऊपर, और उसके पश्चात नवपाषाण काल में भी उसके ऊपर चित्र बनाया। तो मतलब ये एक तरीके से स्तरबद्ध क्रमबद्ध या स्तरबद्ध चित्रकारी भी कही जा सकती है। और यहाँ पे जो चित्रकारी हुई है वो बहुत ज़्यादा विशाल गुफा चित्रों में हुई है। मतलब जो भीमबेटका नामक जगह है वहाँ पे उसके दोनों तरफ जो गुफाएं हैं वहाँ पे लगभग 600 से अधिक गुफाएं हैं और सभी में ही चित्रकारी हुई थी, बट हमें अभी 275 गुफाओं में ही वहाँ से चित्र प्राप्त हुए हैं। आगे देखते हैं यहाँ पे क्या है। यहाँ मुख्य रूप से सात स्तर में चित्रकारी की गई है। यहाँ पे पूर्व पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नवपाषाण काल के बाद तक की भी चित्रकारी की गई है। ऐसे एग्जाम्पल हमें मिलते हैं। विश्व भर में एक साथ इतनी बड़ी संख्या में गुफा चित्र हमें और कहीं से नहीं प्राप्त हुए हैं जितनी हमें भीमबेटका से प्राप्त हुए हैं। और यहाँ के जो ज़्यादातर चित्र हैं, अधिकांशतः चित्र हमें गुफाओं की छतों पर और दीवारों पर बने हैं। यहाँ लाल और सफ़ेद रंग का सबसे ज़्यादा यूज़ किया गया है। यहाँ के चित्रों में आखेटक और पशु पक्षी, मानव आकृतियाँ, इसके साथ साथ यहाँ पे ज्यामितीय आकारों का भी बहुत ज़्यादा यूज़ हुआ है। और जो चित्र होते थे वो सिंपल रेखाओं से ही नहीं, उन रेखाओं में वो बहुत ज़्यादा डिज़ाइन और अलंकरण वगैरह भी वो यूज़ करने लगे थे। ये देखिए, ये वहाँ के कुछ चित्र हैं भीमबेटका के। जैसे अब सिंपल लाइंस के ही चित्र नहीं है, पीछे जो चित्र बने हैं उसके ऊपर भी चित्र बना दिया गया है। मतलब इससे पता चलता है कि जो पहले चित्र बने थे उसके ऊपर उन्होंने मतलब नवपाषाण काल के मानव ने उसके ऊपर भी चित्रकारी करी है। और जो भी फॉर्म्स वगैरह बने हैं, जो भी चित्र बने हैं, उसमें अब रिदम वगैरह भी काफ़ी अच्छे से देखने को मिली है और चीज़ों को बहुत ज़्यादा अलंकरण करना उन लोगों ने शुरू कर दिया था। ये देखिए स्तर पर स्तर मतलब पहले जो चित्र बने हैं सफ़ेद कलर के, उसके ऊपर भी लाल रेखाओं से चित्र बना दिए गए हैं। फिर ये एक नृत्य वादन का चित्र है, इसमें एक कोई आदमी बीच में कुछ बजा रहा है, कुछ वाद्य, और उसके आसपास सभी नृत्य कर रहे हैं और उसका आनंद ले रहे हैं। फिर ये देखिए एक आखेट का दृश्य है या वार का सीन है, मतलब युद्ध हो रहा है। यहाँ पे भी देखिए कि जो रेखाएं हैं और उनमें देखिए अलग-अलग तरीके से अलंकरण का यूज़ अब ज़्यादा होने लगा था। बगल में जो एक ये घोड़े पे बैठा धनुर्धारी है, इस पे भी घोड़े को देख के आपको मतलब समझ में आएगा कि कितना ज़्यादा रियलिस्टिक लुक और कितना ज़्यादा रिदम और कितनी ज़्यादा क्लियरिटी चित्रों में आने लगी थी। इसलिए इसको ये सब जो क्लियरिटी थी चित्रों में इस तरीके से जब दिखाया जाने लगा था, तब ये अनुमान लगाया गया कि यहाँ के जो चित्र थे वो कई स्तर पे बने हैं, मतलब यहाँ पे अलग-अलग टाइम फेज में भी चित्र बने हैं, एक चित्र के ऊपर भी दूसरा चित्र बनाया गया है। मुख्य रूप से तो सफ़ेद रंग का और लाल रंग का ही यूज़ किया गया है। कहीं-कहीं पे मात्र रेखाओं से ही चित्र बने हैं और कहीं-कहीं पे उस पे कलर भी किया गया है। तो ये अलग-अलग विशेषताएं हैं, पर सबसे ज़्यादा चित्र अगर हम एक साथ एक ही समय में देखेंगे तो हमें भीमबेटका से प्राप्त हुआ है। और ये बहुत अच्छी बात है कि भीमबेटका को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी स्थान प्राप्त हुआ है। तो भीमबेटका मध्य प्रदेश के क्षेत्रों में सबसे ज़्यादा विशाल गुफा चित्र और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहा है, क्योंकि मध्य प्रदेश जो है गुफा चित्र का मतलब एक तरीके से मेन सेंटर रहा है। इसमें सबसे ज़्यादा चित्र गुफा चित्र मध्य प्रदेश से ही प्राप्त हुए हैं। फ्रेंड्स, I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। इसके बाद अब हम नेक्स्ट में बात करेंगे भारत के अन्य क्षेत्रों से प्राप्त गुफा चित्रों के बारे में, जिसमें हमारा दक्षिण भारत और भिन्न भिन्न क्षेत्र आ जाएंगे जहाँ पे हमें गुफा चित्र प्राप्त हुए हैं, वहाँ के मैं वहाँ के बारे में मैं आपको बताऊंगी। I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको टाइम टू टाइम मेरे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।